जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने सैनिक वेलफेयर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों 1st April यानी कि आने वाले वित्तीय वर्ष में बहुत सारे नियमों में बदलाव होने जा रहा है और उन बदलावों के होने से केंद्रीय कर्मचारियों को, जवानों को, पेंशनरों को किस नियम के बदलने से फ़ायदा होगा और किस नियम के बदलने से नुकसान होगा। तो आज मैं आपको एक एक करके ऐसे 10 नियम बताऊंगा जो कि 1st April 2022 से इम्प्लीमेंट होने वाले हैं और जो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट आपके ऊपर प्रभाव डालेंगे। तो देखिए दोस्तों वो कौन से नियम है एक एक करके। तो ये हैं दोस्तों 10 बड़े बदलाव जो अब मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। पहला बदलाव 1st April 2022 से अगर आप post office monthly income scheme यानी POMIS, senior citizen saving scheme यानी SCSS और टाइम डिपॉजिट अकाउंट्स के अंदर कुछ पैसा अपना इन्वेस्ट करते हैं तो उस पर लगने वाला जो ब्याज है वो आपका सेविंग अकाउंट में क्रेडिट होगा। यानी कि अब आपको इन स्कीमों का प्रॉफिट लेने के लिए, बेनिफिट लेने के लिए आपको अपने सेविंग अकाउंट को उसके साथ लिंक करना होगा। इनके इंटरेस्ट का जो पैसा है वो आपके सेविंग अकाउंट में ही डिपॉजिट होगा। अब देखिए दोस्तों दूसरा, म्यूचुअल फंड में निवेश करने के नियम में भी बदलाव होने वाले हैं। यहाँ पर आपको बता दें 1 अप्रैल से म्यूचुअल फंड में निवेश के लिए भुगतान चेक और बैंक ड्राफ्ट या किसी भौतिक माध्यम से, फिजिकल माध्यम से नहीं किया जा सकता है। दरअसल mutual fund transaction aggregation portal MF utilities 31 March 2022 से चेक, डीडी आदि के जरिए भुगतान की जो सुविधा है उसे बंद करने जा रहा है। अब आपको 1 अप्रैल 2022 से म्यूचुअल फंड में पैसे लगाने के लिए सिर्फ यूपीआई अथवा नेट बैंकिंग के जरिए ही आप पेमेंट कर सकते हैं, भुगतान कर सकते हैं। यानी कि म्यूचुअल फंड में जो भी ट्रांजैक्शन आपका होगा वो या तो आपका यूपीआई या नेट बैंकिंग के जरिए होगा, बाकी दूसरे तरीकों से जो अब तक होता था वो बंद हो जाएगा, अब वहाँ नहीं आप इन्वेस्ट कर सकते। अब देखिए दोस्तों तीसरा बदलाव, तीसरा बदलाव भी 1 अप्रैल 2022 से ही लागू है और इसमें ये है जो कर्मचारियों का प्रोविडेंट फंड यानी भविष्य निधि खाते में जो आप पैसा जमा करते हैं ढाई लाख रुपए तक अगर आपका जमा है तो ठीक है, अगर ढाई लाख रुपए से ऊपर आप पैसा जमा करते हैं तो उसके ऊपर जो आपको ब्याज मिलेगा उस पर आपको टैक्स देना होगा। यानी कि आपके ऊपर अब म्यूचुअल फंड का पैसा जो ढाई लाख से ज़्यादा आप कंट्रीब्यूट करते हैं उस पर लगने वाले ब्याज के ऊपर आपको इनकम टैक्स देना होगा। ये 1 अप्रैल 2022 से स्टार्ट होने जा रहा है। अब देखिए दोस्तों चौथा नियम, सीबीआईसी यानी केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड ने माल और सेवा कर, माल और सेवा कर यानी GST goods and service tax के तहत ई चालान जारी करने के लिए टर्नओवर सीमा को पहले तय सीमा 50 करोड़ से घटाकर 20 करोड़ रुपए कर दिया है। यह नियम भी 1 अप्रैल 2022 से लागू होने जा रहा है। ये दोस्तों उनके लिए है जो हमारे केंद्रीय कर्मचारी, जवान, किसी भी डिपार्टमेंट के जो एम्प्लॉयज़ हैं, अगर वो बिजनेस करते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का अगर उनका काम है तो उनके लिए ये जानकारी है। अब देखिए दोस्तों पांचवा नियम, और ये पांचवा जो नियम है एक्सिस बैंक और पीएनबी बैंक वो अपने नियमों में कुछ बदलाव कर दिए हैं उन्होंने, और वो बदलाव ये हैं कि उनके यहाँ जितने भी सैलरी और सेविंग के अकाउंट हैं उनके वो मिनिमम बैलेंस दस हज़ार रुपये की सीमा थी, अब उसको बढ़ाकर बारह हज़ार रुपये कर दिया है। यानी कि अब वहाँ पर आपको अगर अकाउंट है, चाहे वो सेविंग अकाउंट हो या सैलरी अकाउंट हो, आपको मिनिमम आपके अकाउंट में बारह हज़ार रुपये रखने होंगे। अब देखिए दोस्तों छठा नियम, छठा नियम के अंदर ये बताया गया है कि 10.7 फीसदी की बढ़ोतरी कर दी गई है मेडिसिन्स में। मेडिसिन्स कौन सी हैं? जो पेन किलर हैं, एंटीबायोटिक हैं, एंटीवायरस हैं, इस तरह की लगभग 800 दवाइयों की कीमतों में बढ़ोतरी होगी। ये 1 अप्रैल से लागू होने जा रहा है। सातवां, सातवां ये है दोस्तों कि गैस सिलेंडर के दामों में अभी अभी कुछ दिन पहले बढ़ोतरी हुई थी और डीजल पेट्रोल के दाम पिछले एक हफ्ते से भी ज़्यादा समय हो गया डेली बढ़ रहे हैं। आने वाले समय में यानी कि फिर से एक बार गैस सिलेंडर के दाम 1 अप्रैल से बढ़ सकते हैं, क्योंकि बाकी दामें डेली बढ़ रहे हैं, ये आप सभी जानते हो। तो इसके लिए भी तैयार रहना है कि आपको इसके लिए पैसा ज़्यादा देना पड़ेगा। अब देखें आठवां नियम जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि 1 अप्रैल 2022 से सेंट्रल गवर्नमेंट ने पहली बार घर खरीदने वालों के लिए जो ए टी ई ई ए के तहत टैक्स में छूट मिलती थी अब उसको बंद करने जा रही है। यानी कि 2019-20 में के बजट में 45 लाख रुपए तक के घर खरीदने वालों को होम लोन पर डेढ़ लाख रुपए के आयकर में जो छूट लाभ की घोषणा की गई थी, उसको पिछले साल एक्सटेंड कर दिया था 20 और 21 के लिए। लेकिन इस साल, इस बार 2022 में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा जब बजट पेश किया गया तो इसको एक्सटेंड नहीं किया गया है। यानी कि आने वाले साल में 1 अप्रैल 2022 से जो वित्तीय वर्ष आ रहा है, वहाँ पर आपको इस लाभ से आप वंचित रह जाएंगे, इसका बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। तो आपको इस तरह से 2022 और 23 में ज़्यादा टैक्स चुकाना पड़ेगा। जो डेढ़ लाख रुपए तक की छूट थी उसका बेनिफिट आपको आने वाले समय में नहीं मिलने वाला है। अब देखिए दोस्तों, नौवां बड़ा बदलाव, सीनियर सिटीजन्स के लिए कोविड नाइन्टीन के महामारी के दौरान SBI, Bharatiya State Bank of India, ICICI Bank, Bank of Baroda, HDFC Bank सबने एक स्पेशल एफडी, स्पेशल एफडी प्लान की शुरुआत की थी। इस योजना के तहत सीनियर सिटीजन की एफडी पर ज़्यादा ब्याज देने का प्रोविज़न था, मिल रहा था। हालांकि अब कुछ बैंक इस योजना को बंद कर सकते हैं। दरअसल वरिष्ठ नागरिकों के लिए दो साल से चल रही इस स्पेशल स्कीम को एचडीएफसी बैंक और बैंक ऑफ बड़ौदा समाप्त कर सकते हैं, क्योंकि इन बैंकों में वरिष्ठ नागरिकों के लिए स्पेशल एफडी योजना की समय सीमा को विस्तार की घोषणा नहीं की गई है। इन्होंने अपने उसमें इस स्कीम को एक्सटेंड करने का प्रोविज़न नहीं दिया है, तो अब ये लोग इस स्कीम को बंद कर सकते हैं। दसवां और लास्ट, 1 अप्रैल से जो क्रिप्टो करेंसी का दौर चल रहा है उसके लिए जो वित्त मंत्री ने बजट पेश किया था, सभी वर्चुअल डिजिटल एसेट वीडीए या क्रिप्टो एसेट पर 30% टैक्स लगेगा अगर उसे बेचने पर फायदा होता है तो। इसके अलावा जब जब कोई क्रिप्टो एसेट बेचा जाएगा तब तब उसकी बिक्री का एक परसेंट टीडीएस भी कटेगा। तो दोस्तों, इस तरीके से जो 10 नियमों में बदलाव होने जा रहा है वो सारे ज़रूरी नहीं है कि आपको प्रभावित करते हों, लेकिन जो भी आपको प्रभावित करते हैं उनको उनके नियमानुसार आप समझें और अपना प्लानिंग करें। फिर मिलेंगे दोस्तों किसी नई जानकारी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।